Welcome guys, welcome back to your own channel options guide. तो स्वागत है आपका एक और शानदार डेली मार्केट वीडियो में। आज Nifty की एक्सपायरी थी एंड मॉर्निंग में एक बार मूव आया था मार्केट में, उसके बाद पूरा दिन मार्केट बिल्कुल ही रेंज में थी। हाँ, मॉर्निंग में ज़रूर आप अच्छा ट्रेड बना सकते थे, क्योंकि कैसे ट्रेड बनाना है एग्जैक्टली वीडियो में मैंने आपको कल बताया था। अगर आपने वो सेटअप यूज़ किया होगा तो मॉर्निंग में एक ठीक ठाक ट्रेड आपको ज़रूर मिला है, जहाँ थर्टी फोर्टी फिफ्टी परसेंट तक आप रिटर्न बना सकते थे। डिपेंड करता है आपने कौन सा स्ट्राइक लिया था। उसके बाद तो मार्केट में मूवमेंट नहीं थी। और bank nifty में भाई साहब वहाँ तो क्या ही बात करें, वहाँ हमारा एक प्यारा सा लेवल है फोर्टी नाइन नाइन सिक्सटी। पूरा टाइम ना मार्केट को अट्रैक्ट करता रहता है, जैसे ही मार्केट उस लेवल से दूर जाती है अपने पास बुला लेता है मार्केट को। तो उसी के आसपास पूरा दिन हमने bank nifty में मार्केट को टाइम स्पेंड करते हुए देखा। bank nifty में भी ज़्यादा trades नहीं थे, तो डिटेल में आज के इंट्राडे मार्केट एक बार देख लेंगे। एंड अब कल के लिए क्या सेटअप है, कहाँ पे क्या trades कर सकते हैं, कौन से लेवल्स कल काम आ सकते हैं, सारी चीज़ों की इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले चैनल पर नए हैं, आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या करना है, फटाफट सब्सक्राइब ज़रूर कर लें अगर आप डेली ऐसे वीडियो मिस नहीं करना चाहते। चलिए एनालिसिस पार्ट पे आते हैं। देखिए Nifty में क्या हुआ और बताया क्या था मैंने आपको। सेटअप बहुत सिंपल सेटअप कहा था, जहां ओपनिंग हो उसके नियर बाय के फिफ्टीज़ के लेवल देखने हैं। फिफ्टीज़ के लेवल क्या है, ट्वेंटी थ्री फोर फिफ्टी और ट्वेंटी थ्री फाइव हंड्रेड, इन दोनों के मिड में ओपनिंग हुई है। मॉर्निंग में डिप आया है, ब्रेक किया लेवल, कंफर्मेशन दे दी। अब इसके बाद आप यहाँ पे ट्रेड में एंट्री कर सकते थे। किस साइड ट्रेड में एंट्री करते, लोअर साइड लेवल को ब्रेक किया है तो मार्केट में फॉल आएगा और आपको पुट साइड एंट्री करनी थी। सिंपल ये ट्रेड था और एंट्री में ठीक ठाक हमें फॉल देखने को मिला है। ठीक ठाक क्यों था, क्योंकि इतना बड़ा कोई मूव तो आया नहीं आज मार्केट में जो नॉर्मली हमें देखने को मिल रहा था, लेकिन ठीक ठाक इसलिए था क्योंकि इस मूव में भी आपको थर्टी से फिफ्टी परसेंट तक का रिटर्न मिल जाता। अगर आप एट द मनी में या स्लाइटली इन द मनी में ट्रेड करते तो एक डिसेंट ट्रेड था, इतना प्रॉफिट आपको मिल जाता, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस से आप अच्छी जगह एग्जिट हो जाते। और उसके बाद पूरा दिन कुछ करने की ज़रूरत नहीं थी क्योंकि पूरा दिन मार्केट में कुछ हुआ भी नहीं है। यहाँ पे लोअर साइड ट्वेंटी टू थ्री सिक्सटी के आसपास लो लगा है और अगर हाई भी देखेंगे ट्वेंटी थ्री फोर हंड्रेड टेन के आसपास हाई लगा है। तो ये रेंज थी भाई मार्केट की, मार्केट में कोई मूवमेंट नहीं आई। ट्रेड एक ही था पूरे दिन में जो हमें मॉर्निंग में मिला, जो हमने आपको बताया भी था कि मॉर्निंग में कैसे ट्रेड करना है। अगर आपने ये ट्रेड मिस कर दिया तो उसके बाद ऑप्शन बाइंग का कोई ट्रेड नहीं था मार्केट में। Nifty में ऐसा दिन था। bank nifty में भाई साहब अलग ही कहानी चल रही है। bank nifty में भी सिमिलर हुई गैप अप ओपनिंग, मॉर्निंग में फॉल आता है, लेकिन फॉल में मार्केट पूरा टाइम देखो ना कहाँ है, भाई ये लेवल मार्केट को तुरंत बुला लेता है 49,960, इसी के आसपास मार्केट टाइम स्पेंड करती रहती है। जब इसके अपसाइड होती है तो लोअर साइड आ जाती है, इसके डाउन साइड होती है तो मार्केट अपसाइड इस लेवल के आसपास आने की कोशिश करती है। पूरा टाइम मार्केट को ये लेवल अट्रैक्ट कर रहा है, तो bank nifty में कोई डायरेक्शन बन ही नहीं रही है। यहाँ पे जोन है 49,960 से 50,000 का, इसी के आसपास पूरा दिन मार्केट टाइम स्पेंड कर रही है और इसीलिए bank nifty में ट्रेड्स नहीं मिल रहे हैं ज़्यादा, मूवमेंट ही नहीं है तो ट्रेड्स तो तभी मिलेंगे जब मूवमेंट आएगी। तो bank nifty में काइंड ऑफ इस रेंज में काम हो रहा है। लेकिन आज की मार्केट हो चुकी है, कल क्या करना है? Nifty में तो हम ऐसी जगह है जहाँ पहले कभी काम किया नहीं है, न्यू लेवल्स हैं, लेकिन पोजिशनली तो एक अच्छी चीज़ हो रही है ना। पोजिशनली मैंने आपको क्या बताया था कि और रैली आएगी मार्केट में, मार्केट अभी बुलिश है, तो पोजिशनली तो आपको ठीक ठाक प्रॉफिट मिल रहा होगा मंथ एंड एक्सपायरी वाले ट्रेड में। वीकली वाले में तो प्रीमियम डीके बहुत ज़्यादा है। लेकिन अगर कल के लिए बात करें, देखो एक बार थोड़ा जूम आउट करते हैं, क्या कहीं पे लेवल बन रहा है। अब जूम आउट करने से ना एक लेवल काइंड ऑफ यहाँ दिख जाता है, थोड़ा इसे मार्क करते हैं। देखो Nifty में मैंने आपके लिए एक ट्रेंड लाइन मार्क किया, किन पॉइंट्स को कनेक्ट किया आपको दिख रहा है, आपके सामने है। ओ इसमें तो डाउट नहीं होना चाहिए ना कि भाई किन पॉइंट्स को कनेक्ट करना है। ये यहाँ पे टॉप, ये टॉप, आज भी ये ऑलमोस्ट टॉप लग रहा था डे एंड में जहाँ टॉप लगा, इन पॉइंट्स को कनेक्ट करेंगे। मॉर्निंग में जो पहली ग्रीन कैंडल बनी थी इसका टॉप भी यही है, तो इन पॉइंट्स को कनेक्ट करके ये दिख रहा है मार्केट बार बार यहाँ रेजिस्टेंस फेस कर रही है। कल भी की थी, आज भी मार्केट ने यहाँ रेजिस्टेंस फेस किया। तो भाई कल अगर इस ट्रेंड लाइन के अबव निकलेंगे तो Nifty में बुलिश होंगे। तो पहली चीज़ कल के लिए ट्रेंड लाइन मार्क कर लेना। ट्रेंड लाइन का ऑलमोस्ट लेवल 23,410 है, तो कल आपको ये देखना है क्या इस लेवल के अबव है मार्केट, तो मार्केट हमारे लिए बुलिश है। Nifty में रैली आएगी, रैली में टारगेट के लिए वही ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज़ करो। आज भी अच्छा फॉल आया, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस आपको ठीक ठाक प्रॉफिट भी देता। आज जितना मूव आया था उसके अकॉर्डिंग अच्छा प्रॉफिट इसने आपको ज़रूर दिया होगा। तो अपसाइड क्लियर है कि 23,410 के above market bullish, trailing stop loss use करना है और रैली को कैच करना है। ये लेवल कहाँ से निकला है, ट्रेंड लाइन से निकला है। ट्रेंड लाइन कैसे मार्क करनी है वो भी मैंने दिखा दिया है, ठीक है। अब थोड़ा जूम कर ले, ये ट्रेंड लाइन का काम क्लियर है, अपसाइड लेवल क्लियर है, कहाँ से बना है वो भी बता दिया है। और डाउन साइड, भाई डाउन साइड मुझे तो फॉल तभी दिखता है जब 23,300 के बिलो जाएगी मार्केट। तो लोअर साइड जब तक ये लेवल ब्रेक ना होना, कल इंट्राडे में आपको बेयरिश ट्रेड्स नहीं बनाने हैं और फॉल के लिए ट्रेड्स नहीं बनाने हैं। तो ये एक रेंज है, ठीक है। कल एक्सपायरी किसकी और सेंसेक्स की, तो वो भी कैसे काम करेगा, जैसे Nifty काम करेगा। अगर Nifty में बुलिश ट्रेड दिखता है तो सेंसेक्स में भी बुलिश ट्रेड आप बना सकते हो, Nifty में बेयरिश ट्रेड दिखेगा तो सेंसेक्स में भी बेयरिश ट्रेड आप बना सकते हो। तो कल 23,300 ब्रेक होगा तो बेयरिश ट्रेड बनेगा और मार्केट में फॉल आएगा। तो ऑलमोस्ट ये 100 पॉइंट्स की, 110 पॉइंट्स की रेंज है। इसके मिड में ऑप्शन सेलिंग करो, ऑप्शन सेलिंग के लिए मैंने आपको बताया भी था, इस वीकेंड में आपके लिए एक वीडियो बनाऊंगा एंड उसमें मैं आपको दिखाऊंगा धन ब्रोकर कैसे आपके लिए ऑलरेडी स्ट्रैटेजीज बना के देता है। आपको सिर्फ डायरेक्शन बतानी है कैसे वो आपके लिए स्ट्रैटेजीज बना के देता है, तो उसमें अकाउंट ज़रूर ओपन कर लेना, तभी आपको वो चीज़ें समझ आएंगी। अब ये Nifty की बात हुई, सिंपल एक रेंज है, उस रेंज के ब्रेक होने के बाद कल Nifty में ट्रेड्स बनेंगे। अपसाइड एक न्यू ट्रेंड लाइन है, उसे मार्क करना है और उसे यूज़ करना है। डाउन साइड तो हमारा सेम लेवल है 23,300। ये Nifty का सेटअप है। Bank Nifty में क्या करें, डायरेक्शन ही नहीं बन रही है bank Nifty में। 49,960 से 50,000 का जोन मार्क ही कर देता हूँ ना, 50,000 बार बार डाउट रहता है ना कि 50,000 कहाँ पे है, कैसे काम कर रहा है। ये देखो जोन मार्क हो गया, 49,960 से 50,000 का जोन है। जोन को अपसाइड ब्रेक करेंगे तो रैली आएगी, मार्केट बुलिश होगा एंड बुलिश के बाद टारगेट 50,230 लेवल हमारा टारगेट होने वाला है। और डाउन साइड सपोर्ट बहुत दूर है यार, 49,500 यहाँ पे जाके सपोर्ट मिलता है। तो कल ट्रेड कैसे करें bank Nifty में? कल फ्राइडे है, bank Nifty में ट्रेड अवॉइड कर दो। क्यों अवॉइड कर दो? क्योंकि क्लियर डायरेक्शन बन नहीं रही है bank Nifty में, मार्केट में मूवमेंट बहुत ही रफ है, ठीक है, कोई क्लियर डायरेक्शन बन नहीं रही है। कल और देख लेते हैं मार्केट क्या करना चाहती है इस लेवल पे, थोड़ा और टाइम स्पेंड हो जाने देते हैं, फिर वीकेंड पे डिटेल में बात करेंगे कि bank Nifty में क्या करना है। वैसे भी प्रीमियम्स बहुत आए हैं अभी bank Nifty में, एक्सपायरी दूर है तो प्रीमियम्स आए हैं, तो bank Nifty में ट्रेड करके कल कोई फ़ायदा नहीं है, तो अवॉइड कर देना। कोई डायरेक्शन बन नहीं रही है bank Nifty में, किसी भी साइड ट्रेड बन नहीं रहे हैं। जब ट्रेड्स बनेंगे तो बात करेंगे। जब मार्केट ऐसे जिगजैग रेंज में काम कर रही है ना, तो ऑप्शन बायर्स के लिए कोई ट्रेड नहीं होते हैं, इसलिए कल bank Nifty का अवॉइड कर दो। Nifty और सेंसेक्स में कल आप ट्रेड कर सकते हैं। सेंसेक्स में सेम वही Nifty वाला सेटअप यूज़ करना है। और आज सिर्फ चार्ट्स पे बात करेंगे क्योंकि ऑप्शन चेन में अभी डाटा नहीं है। तो होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक ज़रूर कर दें। इसके अलावा आप कोई भी क्वेरी कमेंट्स में कर सकते हैं एंड चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें।